तो है गाइस काफी दिनों के बाद फिर से हम आ रहे हैं अब ही हम लोग जो है क्या बोलते हैं जारखंट के सबसे एक खूपसूरत जगह कह सकते हो जो नहां जाने वाली रास्ता है तो उधर ही हम लोग है यह रास्ता देखो काफी जादा सुनसान टाइप से लगता है और यह क्या बोल सकते हैं कि पूरा नेचर से भरा होगा ना उस टाइप से लग रहा है देखो चारो तरफ बस पेड़ पोधा और सारा बस नेचर ही नेचर तो गाइस हम लोग अभी इदर आये तो गूमने के लिए तो हमने सूचा कि क्यो ना एक छोटा सा ब्लोग टाइप से बना जंगल ही जंगल अगर इसी रास्ता पर हम लोग कंटिन्यू रहें तो हम लोग जोना फॉल पहुंच जाएंगे कर दो कर दो कर दो कर दो को अब हमें क्या मिला इसको कपास केते इससे कोटन बनता है रूई इससे निकलता है देखो तो गाइस वीडियो काफी दिनों के बाद आ रहा है तो फोड़ा सब प्यार दिखाएं तो वीडियो को लाइक देशे करें अब ही हम जो है यहां से वापस जा रहे हैं हम लोग को ज्यादा दूर नहीं जाना है अब यहां से चलते हैं वापस घर के और तो ब्लोग में कंट झाल झाल कि अब देख सकते हो हम यहां पर रुके हुए हैं और इस जगह रुक करके पकोडो का आनंद और प्लस नेचर को फील करने वाले हैं और देखो जी जगह पे अभी हम लोग बैठे हुए हैं वहां देको उपर आम का पेड़ है और इसमें कि बहुत सारा आम भी फला हुआ है तो देखते हैं इसको गिरा करते हैं तो आगे नए ब्लोग्स अगर चाहते हैं तो अगर इसमें अच्छा खासा रिस्पोंस रहा तो और भी ब्लोग्स हम लोग बनाएंगे ठीक है सोट ब्लोग्स या कुछ भी और से इंट्रेस्टिंग वीडियो टाइप से इस ब्लोग को यहां पर एंड करते हैं मिलते हैं इसी तरह के अगली कोई नई मज़दार वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भाराट